कभी-कभी हमारे सिक्स सेंस हमें अनहोनी के जो संकेत दे देते हैं, जो इन संकेतों को गंभीरता से लेता है तो वह बचने के रास्ते भी तलाश कर लेता है। मगर कुछ लोग जब इन्हें गंभीरता से नहीं लेते हैं या बेफिक्र हो जाते हैं तो उनके साथ कई बार घटनाएं हो जाती हैं। आज की इस कहानी में भी कुछ ऐसा ही होता है। अनहोनी का संकेत तो मिला था, मगर उसने उसे गंभीरता से नहीं लिया। आखिरकार उसके साथ एक ऐसी भयानक वारदात होती है कि जिसकी शायद उसने कभी कल्पना की होगी। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. दोस्तों, आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है Haryana प्रदेश के Gurugram की। यहाँ का एक इलाका है Rajendra Park और ये घटना है 24 अगस्त की सुबह लगभग 5 बजे के आसपास। Retired Fauji Rao Singh नज़दीकी पुलिस स्टेशन पहुँचता है और जाकर कहता है कि उसने 5 मर्डर किए हैं। जैसे ही 5 मर्डर की सूचना पुलिस को मिलती है, पुलिस के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, पुलिस सख्ते में आ जाती है। तत्काल प्रभाव से वायरलेस कर दिया जाता है और सभी पुलिस को अलर्ट कर दिया जाता है। पुलिस भारी बल के साथ वहां मौके पर पहुंच जाती है और जांच पड़ताल में जुट जाती है। दरवाज़ा खुलता है, फर्स्ट फ्लोर पर रिटायर्ड फौजी के बेटे यानी आनंद की पत्नी खून से लथपथ पड़ी हुई थी, जिसका नाम Sunita Yadav, उम्र लगभग 34 साल। इसके अलावा जो बाकी सब कमरे हैं बंद हैं और घर में 2 सदस्य अभी भी सो रहे थे, उनसे किसी ने कुछ नहीं कहा। पुलिस ने इनकी तलाशी लेने के बाद सभी कमरों की, उसके बाद फर्स्ट फ्लोर पर पहुंच जाती है और फर्स्ट फ्लोर पर जैसे ही सामने पहुंचती है तो कमरे के सामने किराएदार Krishna Kumar Tiwari की लाश पड़ी हुई है, जिसकी उम्र लगभग 45 साल थी। वह खून से बुरी तरह से लथपथ था और कुछ ही फासले से उसकी पत्नी अनामिका तिवारी की भी लाश पड़ी हुई थी, वो भी खून से लथपथ थी, शरीर पर चोट के भारी निशान थे। इसके बाद पुलिस ने अपनी जांच पड़ताल और शुरू की और एक कमरे के बराबर में लगभग 9 साल की जो किराएदार की बेटी थी Surabhi Tiwari और 3 साल की बेटी Vidhi Tiwari, वो भी पड़ी हुई थी। Surabhi Tiwari की मौत हो चुकी है, लेकिन Vidhi Tiwari की सांसें चल रही थीं। पुलिस ने एम्बुलेंस को बुलाया और तत्काल प्रभाव से उस 3 साल की बच्ची को उपचार के लिए हायर मेडिकल सेंटर रेफर कर दिया। इसके बाद पुलिस ने इनकी सबकी लाशों को उठाया और उठाने के बाद उसे पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। 24 तारीख की घटना थी। 25 अगस्त की सुबह जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो वाकई चौंकाने वाले खुलासे होते हैं। दरअसल जो Krishna Kumar Tiwari की पत्नी है अनामिका तिवारी, उसको धारदार हथियार से लगभग 22 वार किए गए थे, 22 बार उसको चोट पहुंचाई गई थी। Surabhi Tiwari जो उसकी 9 साल की बेटी है, उस पर लगभग 16 बार वार किए गए थे और कृष्ण कुमार पर लगभग 7 बार किए गए थे, जो क्या धारदार हथियार से उसको मारे गए थे। इन वारों से पता चलता है कि मारने वाला कितनी नफरत करता था। जब पुलिस ने उससे पूछताछ की तो पुलिस की पूछताछ में फौजी Rao Singh कहता है कि इसकी जो पत्नी है सुनीता यादव, यानी बेटे की जो बही बहू है सुनीता यादव, किराएदार से उसके अवैध संबंध थे और इसी अवैध संबंध के चलते ही इसका कई बार उन्होंने विरोध भी किया था, मगर कृष्ण कुमार और सुनीता यादव दोनों मानने को तैयार नहीं थे। पुलिस ने फ़िलहाल फौजी जो रिटायर्ड हो चुका है Rao Singh को अपनी हिरासत में ले रखा है, उससे पूछताछ जारी है। मगर एक साथ चार मर्डर जो हुए हैं और एक बच्ची जो ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही है, ये कई सवाल खड़े करती है कि एक व्यक्ति यदि किसी की हत्या करता है, उसे मारता है, तो दूसरे लोग भी जाग जाने चाहिए थे, चीख पुकार की आवाज़ें भी आनी चाहिए थे, मगर पड़ोसियों को भी इस बात की भनक तक नहीं लगी। ऊपर का जो दरवाज़ा है, जो किराएदार जहाँ रहता है, वो दरवाज़ा अंदर से कैसे खुलता है और क्या होता है, क्योंकि ये घटना जो बताई जा रही है तेईस अगस्त की रात दो बजे शुरू होती है और 24 अगस्त की सुबह लगभग पौने पाँच बजे के आसपास ख़त्म हो जाती है। ढाई तीन घंटे हत्या का खेल चलता रहा और अकेला आदमी ये हत्याएं लगातार करता चला गया। पुलिस के लिए कई सवाल हैं और कई जवाब अभी तलाशने बाकी हैं। पुलिस अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंची है यहाँ। लेकिन आपको ये बताते चलें कि रक्षाबंधन के दिन Krishna Kumar Tiwari अपनी पत्नी बेटियों के साथ अपनी बहन के पास जाता है राखी बंधवाने के लिए। बातचीत जब होती है तो कहीं ना कहीं वो उदास था, परेशान था। तो उसका बहनोई उससे पूछता है कि कृष्ण जी आप क्यों इतने उदास हैं, क्यों परेशान हैं? तब वो कहता है कि मेरे मकान मालिक से कुछ विवाद चल रहा है, पंगा हो रहा है। लेकिन उसने उस विवाद से बचने का कोई रास्ता नहीं तलाश किया और ना ही उसने पुलिस में जाकर कंप्लेंट की और ना ही पूरी बात उसने अपने बहनोई को बताई। काश कि वो अगर पूरी बात अपने बहनोई को बताता तो शायद ये वारदात नहीं होती। लेकिन एक और ख़ास बात जो सामने आई है, जो रिटायर्ड फौजी है Rao Singh, ये इसे ट्री मैन के नाम से भी बुलाया जाता है। वो आसपास के इलाके में पेड़ लगाता है, वृक्ष लगाता है और लोगों को संकेत देता है, सचेत करता है कि आप भी पेड़ लगाया करो। एक रिटायर्ड फौजी इस भयानक वारदात को कैसे अंजाम दे सकता है, ये वाकई अभी भी एक सवाल बना हुआ है। दिलचस्प बात यह भी है कि जो फौजी का बेटा है आनंद, वो घटना से ठीक दो दिन पहले राजस्थान में किसी मंदिर में दर्शन के लिए गया हुआ था। पुलिस उसके फ़ोन की लोकेशन तलाश कर रही है, उसके संबंध में में भी जांच पड़ताल की कोशिश कर रही है। हो ना हो पुलिस को भी ये शक है कि इसमें फ़ौजी अकेला नहीं है, बल्कि उसमें और भी लोग शामिल हो सकते हैं। एक और बात है, एक वीडियो जो इसके बाद वायरल होता है, सुबह के लगभग पाँच साढ़े पाँच बजे के आसपास की बात है, जब ये फ़ौजी इस घटना को अंजाम देकर घर से निकलता है और थाने पहुंचता है तो उसके हाथ में एक धारदार हथियार होता है जो कि कई सीसीटीवी कैमरे में कैद हो जाता है। यह वीडियो लगातार तेज़ी से वायरल भी हो रहा है। पुलिस हर बिंदु को बारीकी से पड़ताल कर रही है ताकि इस घटना के संबंध में सही बात सामने आ सके और इस घटना में, इस वारदात में कितने लोग शामिल थे ये भी सामने आ सके। साथ ही पुलिस ने जो रिटायर्ड।
भी हिरासत में लिया है। पुलिस को शक जाहिर है कि इस हत्याकांड में उसकी रिटायर्ड फौजी की पत्नी शामिल थी। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं, किसी का दिल दुखाना नहीं, बल्कि आपको सचेत करना है, आपको जागरूक करना है। यदि आपको भी अनहोनी के संकेत मिलते हैं तो उससे बचने के लिए रास्ते तलाशिए ताकि आपके साथ कोई ऐसी घटना, ऐसी वारदात ना हो जाए। आप अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।